नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube channel पर। आज मैं आपको बैसाख मास के 27वें अध्याय की कथा सुना रहा हूँ। बहुत ही सुंदर कथा है, कथा को पूरा सुने। मैथिली कहने लगे कि बैसाख मास में कौन कौन सी तिथियां अत्यंत पुण्यकारक हैं, उनमें क्या क्या दान करना चाहिए और किसने इनको प्रख्यात किया। तब श्रुतदेव जी कहने लगे कि बैसाख मास की सभी तिथियां अत्यंत उत्तम हैं। प्रत्येक तिथियों में किया गया दान कई गुना फल देने वाला है। संपूर्ण तिथि पुण्यकारक हैं। तीर्थ करने से जो फल प्राप्त होता है वैसा ही फल एक एक तिथि में स्नान, दान, तप, होम, पूजन आदि करने से प्राप्त हो जाता है। कथा श्रवण करने से तत्काल मुक्ति मिलती है। रोगी तथा पीड़ित भी इस कथा के श्रवण से कृतकृत्य हो जाते हैं। जो कोई बिना स्नान, दान इन दिनों को व्यतीत करता है उनको गोवध, कृतन्य, पितृपघाती तथवा आत्मघात का पाप लगता है। जल स्वाधीन है तथा शरीर भी स्वाधीन है, फिर भी स्नान में संकोच क्यों? दरिद्री, धनवान, लंगड़ा, लूला, अंधा, नपुंसक, विधवा, स्त्री, बालक, वृद्ध, युवा सभी को बैसाख मास का सेवन करना चाहिए। बैसाख धर्म सुख से साधन के योग्य है, जिससे अधिक और कुछ शुभ नहीं। जो कोई भी नीच इन सुलभ धर्मों का पालन नहीं करता उनको नरक का भागी होना पड़ता है, इसमें कोई संशय नहीं है। जैसे दही को मथकर मक्खन निकाला जाता है, वैसे ही इस मास की तिथियों को अलग अलग बताते हैं। चैत्र के महीने में जब मेष की संक्रांति हो, तब पापों के नाश करने वाली अमावस्या को गया जी करने का फल मिलता है। मैं नरक और पितरों का एक पुराना इतिहास कहता हूँ। जब पृथ्वी में श्रवणादि मनंतर का राज्य था, तीसवें कलयुग के अंत में जब सारे धर्म नष्ट हो गए, उस समय आनर्त देश में धर्मवर्ण नाम का एक ब्राह्मण हुआ। उसने इस घोर कलयुग में मनुष्यों को पाप करते हुए देखा। मनुष्यों की बुद्धि पाप में रत देखी। सब मनुष्य अपने वर्ण धर्मों से हीन हो गए हैं। तब एक दिन वह ब्राह्मण महात्माओं के सत्र यज्ञ देखने के लिए पुष्कर गया। वहां पर ऋषि मुनि शास्त्र अनुकूल पुण्य कथाओं का श्रवण कर रहे थे। कोई कोई कलयुग की प्रशंसा भी कर रहा था। कहते थे कि सतयुग में भगवान एक वर्ष की तपस्या से प्रसन्न होते हैं, तो त्रेता में एक मास, द्वापर में एक पक्ष, परंतु कलयुग में उससे दस गुना फल भगवान के स्मरण मात्र से ही मिल जाता है।
कलयुग में थोड़ा सा पुण्य कर्म भी अधिक फल देता है। जो दया, पुण्य, दान, धर्मादि कुछ भी नहीं कर सकते, उनके लिए केवल हरि नाम उच्चारण करना उत्तम है। जो अकाल में अन्नदान करते हैं, वे बैकुंठ जाते हैं। वहां पर जब यह प्रसंग हो ही रहा था तो नारद जी एक हाथ से शिश्न और दूसरे हाथ से जिव्या को पकड़कर उन्मत्त की तरह खूब हंसने व नाचने लगे। सबने आश्चर्य से देखा और पूछा कि नारद जी, इसका क्या कारण है? नारद जी ने उसी अवस्था में उत्तर दिया कि निसंदेह कलयुग में प्रशंसनीय है, क्योंकि इसमें केशव भगवान स्मरण मात्र से ही प्रसन्न हो जाते हैं। तब भी मैं तुमसे कहता हूं कि शिश्न, इंद्रिया और जिव्या को वश में करना अति कठिन है। जिसने इन दोनों को वश में कर लिया वह साक्षात जनार्दन के तुल्य है। अतः इस कलयुग के आगमन पर तुम्हारा यहाँ ठहरना ठीक नहीं है। सो पाखंड में भूमि को त्याग अन्यत्र कहीं जाकर विचार करना चाहिए। वह सब मुनि ऐसे वचन सुनकर यज्ञ समाप्त कर कहीं अन्यंत्र पर्वतों पर चले गए। धर्म वर्ण की यह सुन नैष्टिक ब्रह्मचर्य व्रत धारण कर छाल के वस्त्र पहन कमंडल हाथ में ले जटा बढ़ाकर कलयुग के अनाचारों को देखने के लगे कि संपूर्ण मनुष्य जाति घोर कलयुग में पाप में हो गई है। संपूर्ण सन्यासी तथा शूद्र सभी पाखंडी हो गए हैं। पत्नी पति से विरोध करती है, पुत्र पिता से, सेवक स्वामी से और गुरु शिष्य से द्वेष रखते हैं। सब ब्राह्मण शूद्रवत हो गए हैं। वेद कहानी मात्र रह गई है। वेद विरुद्ध कर्म करना साधारण सी बात हो गई है। भूत पिशाच प्रेत आदि की पूजा सब करते हैं। संपूर्ण मनुष्य कुकर्मों में लगे हुए हैं। कुकर्मों में प्राण तक त्याग देते हैं, झूठी गवाही देते हैं, मन में कपट और छल लेकर के रहते हैं। ऐसे सारे कर्मों को वह ब्राह्मण देख रहे थे और हरि नाम का कीर्तन करते जाते थे। बोल baisakh mahatv की जय। इस कथा को प्रतिदिन श्रवण करना चाहिए, जिससे पुण्य की।